भारत रतन डॉक्टर भीमरा अंबेटकर को कोटी-कोटी नमन ये कारिक्रम डॉक्टर भीमरा अंबेटकर के जीवन पर आधारित है जहां भारत की जनता के प्रेती उनकी योगदानों को पूरी सजगता से चितरित और एकांकित करने का प्रयास है कारेक्रम में दिखाई गई घटनाएं लब्द प्रतिश पुस्तकों से ली गई हैं इस कारेक्रम के जरिये चैनल की ओर से एक विश्वस्तनिय सजग और सकारत्मत प्रयास है कि डॉक्टर बाबा साहिब भीमराम बिट करके जीवन की संघश यात्रा एवं गौरोव गाथा पूरे आदर के साथ घर घर पहुँचे और उनके योगदानों से सभी संपूरता में परिचित और अलहादित हो मैनेजर साहब की शर्त का मतलब ठीक वैसा ही है जैसे कोई आदमी गया हो किसी मौले में मुफ्त की मिठाईयां बाटने उसने पूरे मौले को तो मिठाई खिला दी पर चाहा कर भी खुद नहीं खा पाया इस भीमराम का हाल भी या हो ऐसे ही होने वाला है अब देखिये ना कितना पड़ा लिखा है आपका शिष्य डेजुशन की डिगरी भी आसिल की है पर चाह कर भी यहां किसी अकबार को छू नहीं पाएगा पढ नहीं पाएगा और अकबार को छूने या ना पॉड़ने के पीछे तर्क सिर्फ इतना ही है गुरुजी इसका छोटी जात का होना यह एक सच्चा ही है गुरुजी जिसे चाह कर भी यह कभी बदल नहीं सकता इसे इस दफ्तर में नौकरी मिल गई बड़ी बात वो भी सर्फ इस लिए तो कि आपने इसकी पहुंच अकबार के मालिक तक लगाए थी पर यहां यहां काम करने के लिए इसे मैनेजर साफ की शर्ट तो मानने ही पड़ेगी क्यों मैनेजर साफ जे बिलकुल मतलब आप दोनो इले होई हैं एक दम सही पहचाना अपने लेखे न आप अदर अकबार के मालिक से मिले और हम इदर मैनेजर साफ से मिले बताओ भीमराओ शर्ट मनजूर है या नहीं मुझा मनजूर है आपकी शर्ट ठीक है तो एक और शर्ट है अब और कौन सी शर्ट गुरू जी थोड़ा सब्र कीजिए शर्टों की पूरी परत तो खुलने दीजिए बताए बताए गुरू जी को ये जितनी देर यहां काम करेगा खड़ा होकर काम करेगा और खाना पीना सब बाहर ठीक है ये शर्ट भी मनजूर है अधिकारों की कानून की कोई दुहा ही नहीं थी क्या हो गया हम ये नौकरी के लालच में अपने सारे सिद्धानतों को भूल लगए क्या तुम है नहीं सारे सिद्धानत याद है मुझे अगर एक समझदार व्यक्ती को इतना समझना चाहिए कि अपनी मांग किसके सामने रखे अब इनके सामने में चाहे जो बोलू कुछ फाइदा नहीं होगा तो मैनेजर साब लिम्रा वो कब से काम पर आ सकता है ठीक है कल सुबै चार बज़े से भीज़ दो ठीक है चलिए गुरुशी लिम्रा जाते जाते एक पर फिर से अच्छी तरह से मेरी शकल तो देख लो ताकि बार बार ये सोच कर तुम्हें गुसा है कि तुम जहां भी जाओगे मेगनाद को ही पाओगे तुम्हारी जिन्दगी को मुश्किलों से भर तूँगा मैं कुछ बोलोगे नहीं भी मरा आपका छोटा बेटा महीपाल पढ़ा लिखा है एक काम कीजिए कम से कम रोज एक अकबार उससे पढ़कर सुनने की आदट डालने जी क्योंकि अकबार व्यक्ति को जगाता है और आपको जागने की जरूरत है आता हूं कल सुपार चलिए परशी नहीं इस बीमराह से काम लेते समय इसे इतना परिशान करों कि हर पल इसे वैसा ही मैसूस हो जिसा वो गिट्टी उठाते समय मजदूरी करके लगता था इसे ऐसास दिलाएए कि छोटी जात का आदमी चाहे कितना भी क्यों न पढ़ ले उसकी आउकात नहीं बदलती पाने दीजे ना कल से उसे सही लेकिन नहीं नजाने की दुरूरत क्या है जिनके घर छोटे होते क्या वो घर में नहीं रहते क्या आप चिंता मत कीचिये अभी आप सब लोगी परिवार हो आप साथ में रहिए चाहल इतनी बड़ी है किसी भी कोने में रह लूँगी मैं नानी, ऐसे मज जाएए पेटा, तो यह दूर थुड़ी जा रहे हूं इसी चाल में तो हूँ मुझे जाना होगा शोभा, सामान ले ले और चल मेरे साथ मुझे जाएए अच्छा, मनुह, क्या लग रहा है? यह पुर्शुत्म सत्में बदल गया होगा? अरे नहीं, उमका नहीं लागा थे पुर्शुत्म जईसा आदमी बदल सका थे का पक्का नाटक कर रहा है अरे नाटक कर रहा है या बदल गया? यह तो पता नहीं लेकिन आएगा बड़ा मजा अब देखते हैं कि होता क्या है पियो चाही पियो अरे यह भुवा कहां जा रही है? अर निरा भाई अरे निकल गड़ी निकल गड़ी आई बेटी का रिष्टा खत्म पती के आते ही खुश्य सामाल लेकर बाहर पहुचा दिया अरे बस एत्ते दी नहीं चलाई आई बेटी का रिष्टा अच्छा पढ़िया इस्तेमाल की हिस्सो भाई का अब पेचरी वाकी किसमत ही खराब है तो कोई क्या कर सकता है जहां जाती है रिष्टे खराब हो ही जाते है जनारदन काका किसी भी रिष्टे को लांशन लगाना असान है कि अगर रिष्टे का सम्मान करना मुश्किल है और अगर आक में से किसी को भी पूरी बात पता नहीं है तो बीच में मत बोली है क्या पता जिसे आप भगाना समझ रहे हैं वो सम्मान करना हो अच्छा भीम रहाओ मतलब तुम कुछ भी कह दोगी कुछ भी कहानी सुना दोगे हम सब मान लेंगे हाँ आप जरा शांत रहिए और इन्हें बोलने दीजिए सब कुछ पता चलेगा हुआ शोभा काकी क्या आपने एक दुसरे को मा बेटी मानना बंद कर दिया है भीम यह लोग जो सोच रहे है ऐसा कुछ भी नहीं है हाँ भीम ऐसा कुछ भी नहीं है लेकिन आपके हाथ में जोला देखकर तो ऐसा ही लग रहा इन सब को कि आपका रिस्ता तो खतम हो गया है तो इस पर क्या कहेंगे आप इन सब लोगों को अपने परिवार और रिस्तों की समझ कहा है तभी तो इन्हें समझ नहीं आएगा कि घर के बुजूर्ग अपने से छोटों को जगह देने के लिए खुद घर से निकल जाए इसे समरपड कहते हैं ना कि रिस्तों का खतम हो जाना और घर के जो छोटे होते हैं वो बड़ों से इतना प्रेम करते हैं वो कभी नहीं चाहते के घर के बड़े कही दूज है वो हर संभाव कोशिश करते हैं उन्हें रोकने की शोबाने भी मुझे रोकने की बहुत ही कोशिश की लेकिन ये बात ये हितेश जनारतर और जोको को कहा समझ में आएगी ये तीन जने का तब परिवार हाई नहीं ताही लोग का जाने परिवार का इज्जद करना आखेही हैं अमरे पतीदेव जो खुजी इनको अपने पत्नी सी कोई ले नहीं देना नहीं है कि का समझेंगे कि अगया कि और कुछ जानना है आप सबको अभी भी आप सबको ऐसा ही लग रहा है क्या कि इनका रिष्टा खतम हूग गया, है क्या है न इतेश कका, कई बार किसी भी रिस्ते में जो बिखराव दिखता है न वो बिखराव उस रिष्टे को ज्यादा गाधा बनाता है, बस, हो गया भाशन प्रदा, हो गया, लेकिन अंत में हुआ क्या, कि तुम्हारी वौा घर से निकाल दी घई, तो अब ये बैचारी रहेगी कहाँ, हाँ? आर रहेगी मतलब? और इसमें सोचना क्या है? ये गर उसका भी है? नहीं, यारत अपने घर नहीं रहेगी! मुझे इसे देके गुसा आता है, ये नहीं रहेगी अपने साथ, नहीं रहेगी! मुझे अकेली को रहने के लिए कौन सा बड़ा संसार चाहिए, इतनी बड़ी चाल है, कहीं भी रहे लूंगी मैं? मेराब, ऐसे कैसे कहीं भी रहे लूंगी? ये खर भी तुम्हा रहा है? बैयाब, आप चिंता मत खरो, रहे लूंगी मैं कहीं बेभी? मैंने कहा न, ये बुड़ी है, मुझे बसंद नहीं है। बाज चीज़ा बाई! अंदर सेलो, मुझे तुमसे कुछ बात करूं। बाब, आप चिंता मत किशे, बाबा अच्छे से समझाएंगे उन्हें। पिम, मैं या को बोलकर, जिज़ा बाई को मनाने की कोई सवर्वत नहीं है। पर, मैं कहीं भी रहे लूंगी बिटा। चलो, अच्छा हुआ, अब चाल में नहतक का एक नया अध्यफिर से शुरू हो गया। लो, बहुत जना आएगाए, अब पूरा मजा आएगाए। घाम जी, अरे, बताओ तो, का पहसला किये। आएगाए। लाम जी, अरे, मना लिया अपनी पागल-पत्नी को, है। देखिये, मुझे बहस नहीं करनी है। यह मेरा फैसला है, वो बुडिया अंदर नहीं आएगी तो नहीं आएगी। वो बुडिया नहीं है, वो मेरी बैन है। अच्छा, वैसे तो मैं भी पागल नहीं हूँ। वगर बनी हूँ ना पागल। किसके लिए। आपके लिए। आपके उस बेटे के लिए। इसी तरह आप भी अपनी बहन को बुडिया मान लीजिए। और उसे बाहर ही रहने दीजी। और वैसे ये क्या कम है। कि इस बात पे मैं नाराज नहीं हूँ। कि वो यही कही चाल में रहेगी। अरे तुम पागल बन गई हो। तो उसके बदले मैं भी तुम्हारा गुलाम बन गया हूँ। और आगे भी रहूंगा। लेकिन मिरा के साथ ऐसा व्यवार मत करो। ठीक। ठीक। या ऐसा व्यवार नहीं करूंगी। तो मैं जाकर अब बताती हूँ कि मैं पागल नहीं हूँ। सब का नाम लूंगी मैं। और कहूंगी कि सबने मिलकर मुझे पागल बनने कहा। ताकि भीम बड़ोदा जाने से रूख जाए। ठीक। जाओ कह दो सोच लिजी। सोच लिए। जाओ कह दो पहले ही दिन मुझे आपकी बात माननी ही नहीं चाहिए थी। बाहर जाकर सब को बताऊंगी। फिर जो होगा देखा जाएगा। जाओ जेजा भाई मैं तुम्हेरे हाथ चोड़ता हूँ। सम्हत करो। मैं भी हाथ चोड़ती हूँ। जैसे चल रहा है वैसे चलने दीजिए। आपका बेटा आपके पास रहेगा। और मेरा पती मेरे पास रहेगा। आपके पास रहेगा। अरे राम जी, अरे इतना क्या मना रहे है अपनी पागल पतनी को। अरे बहार आओ मैं राम जी को आखिर जीजाब आई। कहुन बात पेतना देर अंदर रोग पाई। कुछ ना कुस्त दाल में काला है जरूर। लो, आँ या राम जी, आओ। अब चिंता मत करो, मैं कहीं भी रह लूगी। देखो मेरा, मैं तुम्हें घर तो नहीं ले जा सकता। मेरे कुछ मजबूरिया है, जो मैं तुम्हें बता नहीं सकता। लेकिन, कम से कम, चाल के एक सुलक्षित हिस्से में तो रख सकता हूँ ना। चलो, क्या मजबूरिया है आपकी, खिर से कही है। मैं कहूँ भिर से क्या का, कौँ कौँ, इन्होंने कहा कि ये घर में नहीं रह सकती। और एक बर कहूँ, कौँ कौँ बीम, हाथ छोड़ दो मेरा। बताईए बाबा, क्यूं कहा आपने ये सब। देखो मेटा, जैसे तुम अपने पतनी का खयाल रखते हों, वैसे मैं भी अपने पतनी का खयाल रख रहा हूँ। इसमें गलत क्या है? गलत? ये बेहन है आपकी, हमारी बुआ है। जाओ तो तुम मुझे गलत समझतो, लकिन मेरा हाथ छोड़तो। गलत समझना क्या है आपको बाबा, गलत कर ही रहे हैं। मतलब तुम मुझे अपरादी मानते हो। ठीक है। मानते रहो। चल मेरा। बाबा, बाबा मैं अभी भी कह रहा हूँ गलत कर रहा है। अब तुम क्यों रोक रही हो मुझे? तुम्हे दिख नही रहा है बाबा गलत कर रहे है। वगलत कर रहे यह गलत दिख रहा है वो नहीं पता है मज़े। आप अंदर चलिये। लेकिन? आप अंदर चलिये। ए! तुम दोनों, जाओ! जाओ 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 अंदर चलिए। मेरा.. क्या गहूँ बहु आखों के सामने रहेगी तो मैं इसी चाल में हूँ तुम्हे कोई दिक्कत आने में दूँगा अगल मैं आपको समझ सकती हूँ आपकी बातों को भी समझ सकती हूँ मुझे पता है आपने जिजाबाय को मना लेकी पुरी कोशिश की होगी अंगर आपने क्या बाते की होगी होगी में समझ सकती हूँ आपकी आँखों में मुझे बेबसी और मश्बरी दिख रही है आप मेरे लिए परेशान में पुए आप मेरे लिए परेशान में पुए है देखकर दिया कभी रारोय दुई पातन के बीच में साबुत बचाना को हुआ